हेलो गाइज गोड मॉनी एक और नी वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले तो पन बाहर देखते हैं क्या है तीन बाहर का तो यह देख सकते कुछ ऐसा सीना बहुत धूप है यहां पे और ज्यादा गरभी भी नहीं पड़ती है मुझे और लोग भॉक में निकल यहां मिता सबसे पहले मामा जी को ठेंक यू मामा जी नहीं कगे तिया है कि भॉत अच्छा लगा ये गेफ्ट और ये क्यों मिणा मुझे क्यों तो अभी मेरा बड़े था 25 को तो उसका मैं वीडियो नहीं बना पाए क्यों क्यों कि यार मैं यहां पर अकेला हूँ और मतलब यह सभी मैं यहां पर अकेला हूँ तो बड़े बनाने का कोई सेंस नहीं बन रहा था तो खेर मेरे घर वालों ने वहां पर भी सेलिब्रेट किया और प्लस यहां पर हम आज का सीन कैसा है कि आज मैं फिरी हूं और जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है तो अभी मैं बाहर गया था तो अपने लिए ब्रेकफास्स लेके आया हूं सो वैसे मैं बाहर ब्रेकफास्स लाता भी हूं लेकिन आज खाने का मन कर रहा था कुछ बाहर का खेजिए के आपको दिखाता हूँ कि अपने क्या लेकर आया है क्या लेकर आया हूं मैं हम अन्बोक्सिंग करें गे सबसे पहले हम अपना breakfast करते हैं तो हमारा breakfast जो हमने अपसर लिया है और देखते हैं हमने क्या मतवाय था हमारा breakfast है और एक बड़ा है तो अभी आपने इसको खाएंगे और breakfast खतम करते हैं देन उसके बाद आप से बात करते हैं और चलो इसको हम open करते हैं और इसको तो मैं पहले already open कर चुका हूँ लेकिन फिर से अपन करके तो देखाना बनता है और इसके उपर एक और पड़ी लगी हुई थी उसको हम पहले निकाल लिया तो अभी मैंने इसको पूरा open ने किया है लेकिन इसको डबा देखना था इसलिए इसको निकाल लिया था और यह हमारा blue yeti mic तो यह बड़े-बड़े यूट्यूबर के पास यह मैक तो आपको देखने को मिल जाएगा आपने देखा होगा जो भी बड़े-बड़े यूट्यूबर है उनके setup में यह माइक जरूर होता है और बहुत ही मतलब यह budget में बहुत अच्छा माइक है और यह माइक से आप लाइब स्ट्रीमिंग कर सकते हैं जरू स्काइप रिकॉर्ड वोटकास्त सारत कुछ हाप कर सकते हैं एटू जैड चलो अपने सो ओपन करते हैं यह इसका बॉक्स है तो चलो बॉक्स की पहले इसका आपको देख लेते हैं तो यह blue yeti माइक हमने Мिडनाइट ब्लू में लिया है। रहा इस है में दिखाता हूं तो रूको जरा सबर गरो। इसका प्रास काừख करें तो इसका प्राइभ्य है ayan रहा थार लक्ना यह माइक है कि वैंगा भी क्यों ना हो इतना बेस्ट माइक है जल इसको जब अब इसको ओपन करते हैं सबसे पहले को यह वाय बलता है USB केबल मिलती है तो इसी से नहें करेंगे तो आप इसको लैप्टॉप अप्टॉप में डेक्स्टॉप में जिसमें मैक एक में साब में तो आप USB कनेक्ट करके माइक का यूज कर सकते हो तो यह है USB केबल, अभी इसको अपर ने ओपन नहीं किया, अभी हम चेक करेंगे इसको, तो यह अपन साइड में रखते हैं, फिर यह निकलता है, तो यह तो वो है क्या बोलते हैं, फर्मकूल, यह हमारा यूजर मैनुवल, तो आज के टाइम में कोई नहीं पढ़ता, यह हमा हमारा सबसे महंगा माइक, तो इसको हम उपन करते हैं, बहुत ही भारी है, मैटल का हुआ है, यह बना हुआ है, तो अपन इसको यहां पर रखते हैं, और इसके नीचे यह सपोर्ट करने के लिए लागा है, जो की, एक जगह जैसे आप रखेंगे तो हिलने यलने का कोई इस है, और चलो तो यह हमारा माइक है, बहुत बढ़िया माइक है, यह अपन यहां से इसको टाइट कर सकते हैं, और तो यह माइक है, काफी भारी है और यह आपके सेट अप में अगर यह लग जाए, तो आपका सेट अप की तो सोबह बढ़ा देगा, और आप अगर आपका वाइस कॉलिटी अच्छा होना चाहिए, अगर आपका वाइस कॉलिटी अच्छा है, तो वीडियो देखने भी अच्छा लगेगा, अब जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, यह इस माइक से हो रहा है, और, तो हेलो गईज, वेलकम बेक टू अनदर वीडियो, और जैसे कि आप देख सकते हैं कैसा वीडियो आ रहा है, इसका वाइस टेस्ट कर रहे हैं, गेन का बटन हम इसको बढ़ाते या घटाते हैं, तो अभी जैसे आप देख सकते हो, वाइस बहुत स्लो हो रही होगी, और अ अब आज थेज होती हो रही, आपको सुनाई दे रहा होगा, तो मुझे तो सुनाई नहीं दे रहा है, लेकिन आपको पता चल गया होगा, तो अभी हम इसको अरजस्ट करते हैं, तो मैं कहीं पर भी जाओं, कैसे भी रहूं, और ये मेरी वाइस को ही फोकस करेगा, इसमें चारो तरफ माइक है, तो हम इसका चलो पैटन चेंज करते हैं, तो अभी पैटन चेंज हो गया है, तो अभी पता नहीं कैसा आरा, अगर आप हैटफोन यूज कर रहे हैं, तो आपको इस माइक का टेस्ट पता चलेगा, तो अभी हमारा पंखा भी चल रहा है, तो पंखे की सायद आज नहीं आ रही होगी तो दोस्तों आपने माइक का साउंड तो सुनी लिया है कि कैसा माइक है और अब ये 12,000 रुपे का है तो अच्छा ही होगा सो उमीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छे लगा होगा अगर अच्छे लगा होगा अगर अच्छे लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दो एक एंड अगेन मामा जी को थेंक यू तो फिर मिलेंगे ने वीडियो के साथ अब तक लिए जैहिंद वान दे मातर तो ऐसे थ थोड़ा मार दीजे हात आप, थोड़ा से मार दीजे, मार दीजे, एक बार मार दीजे, क्यों कश्थ हो रहा है आपको, अगर अच्छे लगी मार दीजे